कभी कैंटीन में सैंडविच बनाता था एक्टर, नाम बदलकर बन बैठा रोमांस का बादशाह। हिंदी सिनेमा के वो दिग्गज अभिनेता दिलीप कुमार, जिनकी फिल्म में काम करके टैलेंटेड एक्ट्रेस मुमताज को बड़ी पहचान मिली थी। बहुत कम लोग जानते हैं कि दिलीप कुमार ने अपना नाम बदलकर इंडस्ट्री में अपनी पहचान बनाई थी। वह रोमांस के बादशाह भी कहलाते थे। दिलीप कुमार साल 1930 के दशक में जब 14 साल के हुए तो उन्होंने पुणे की आर्मी कैंटीन के पास फलों का ठेला लगाना शुरू कर दिया। इसी वक्त में उन्होंने अंग्रेजों की कैंटीन में भी काम किया, जहां वह सैंडविच बेचा करते थे। दिलीप कुमार सिर्फ फिल्मी पर्दे पर नहीं, बल्कि असल जिंदगी में भी लोगों के हीरो बने थे। दिलीप के नाम और काम को लेकर फैंस में ऐसी दीवानगी थी कि लोग उनकी कोई फिल्म देखना मिस नहीं करते थे। खास तौर पर लड़कियां तो उनके प्यार में पागल थी। बॉलीवुड की कई एक्ट्रेसेस के मन में दिलीप बसते थे। उन्हीं में से एक उनकी पत्नी सायरा बानो भी थीं। यही वजह थी कि वह रोमांस के बादशाह कहलाए थे।